नमस्कार दोस्तों। दोस्तों इस बात का पूरा प्रयास होना चाहिए कि हमारे स्वाधीनता संग्राम से जुड़ी हुई कोई भी शख्सियत वो ऐसा ना रह जाए कि अनदेखी हो जाए, उसकी वो अनदेखी ना रह जाए। क्योंकि इसमें सबसे बड़ी बात ये होती है कि ऐसी जो दिव्य विभूतियाँ होती हैं वो पूरे देश के लिए और देश के भावी जो तंत्र है, स्वतंत्र देश के भावी तंत्र के लिए वो एक उदाहरण के रूप में, एक मशाल के रूप में काम करती हैं। और इस संकल्प को भी ऐसी शख्सियतों के कारण ही बल मिलता है कि हम अब दोबारा कभी से अपने देश को या स्वयं अपने लोगों को किसी भी बाहरी शक्ति का गुलाम नहीं होने देंगे। ये एक संकल्प होता है। तो ये गुलामी की जंजीरों से निकलना, इससे मुक्ति पाना बहुत बड़ी बात होती है। और इसी संदर्भ में आज मैं याद कर रहा हूँ, आपके साथ साझा कर रहा हूँ कुछ जानकारियाँ गुलाब कौर के बारे में। गुलाब कौर पंजाब की बेटी थी और उसके बारे में कहा भी यही जाता है, जिन लोगों ने उसके बारे में कुछ लिखा, कुछ मंचन किया, कुछ रंगमंच पे भी प्रस्तुतियाँ गुलाब कौर के नाम से दी गई, उन सबने इसे गदरी आंदोलन, गदर आंदोलन की बेटी के रूप में याद किया। गदरी आंदोलन की धी पंजाबी में कहते हैं और हिंदी में इसका अनुवाद कि गदरी आंदोलन की बेटी, इसी रूप में इसे याद किया जाता रहा। दोस्तों आ, मैं थोड़ा सा आपको ये बता दूं कि ये इसका जन्म की तारीख किसी को नहीं मालूम। यद्यपि इसका स्थान हमारे स्वाधीनता संग्राम में बड़ा महत्वपूर्ण है, लेकिन ज़्यादा शोध कार्य हो नहीं पाया। वो परिस्थितियाँ ऐसी थी। परिस्थितियाँ कैसी थी मैं आपको थोड़ा सा बयान कर देता हूँ कि ये परिस्थितियाँ ऐसी थी कि जब गदरी आंदोलन या देश में गदर आंदोलन भी चल रहा था और ये गदर आंदोलन वाले विदेशों से अपने कुछ समुद्री जहाज़ों के ज़रिए उनके माध्यम से स्वदेश लौट रहे थे और लौट भी इसलिए रहे थे ताकि वो आकर अपने देश की आज़ादी में अपना योगदान दे सकें। वो जानते थे कि हमारी यात्रा कोई सुखद नहीं होगी, लेकिन सुखद ना होने के बावजूद उनका ये प्रयास था कि जैसे भी हो ये हम इसको कोशिश करेंगे कि स्वाधीनता संग्राम में हमारा भी योगदान जो है वो शामिल हो। इसका जन्म आपको बता दूं कि जन्म इसका 1890 में हुआ था और ये संगरूर पंजाब का ज़िला है, उसमें एक गांव है बख्शीवाला।
वहाँ पर इसका जन्म हुआ था। और जैसी परंपराएँ उन दिनों में होती थी, बड़ी छोटी उम्र के, छोटी उम्र थी अभी, और उसी में इसकी शादी भी हो गई मान सिंह नामक एक युवक से। और शादी किन परिस्थितियों में हुई इसके बारे में ज़्यादा आकलन नहीं है, लेकिन ये ज़रूर है कि उस वक्त एक वक्त समय ऐसा था जब प्रयास ये किया जाता था कि छोटी उम्र में ही बेटियों को विदा कर दिया जाए ताकि कोई संकट ना खड़ा हो। और उसके बाद हुआ ये कि अपने पति के साथ मान सिंह के पास मनीला चली गई। मनीला फिलीपाइंस आप समझते ही हैं सारा। और वहाँ से जब गदर आंदोलन के बारे में इसे कुछ जानकारियाँ मिली तो इसने गदर आंदोलन के पक्ष में अपनी लेक्चर्स का सिलसिला, अपने भाषणों का सिलसिला, अपनी जुझारू तेवरों का सिलसिला ये आरंभ कर दिया। अब उन सारी परिस्थितियों में ये था कि जब इसने ये सिलसिला आरंभ किया तो उसके बाद इससे रहा नहीं गया और ये बाकायदा एक समुद्री जहाज़ के ज़रिए गदर आंदोलन के अन्य स्वाधीनता सेनानियों के साथ ये रवाना हुई और रास्ते में भी सबको एक प्रकार से जुझारू तेवर अपनाने के लिए प्रेरित करती रही। और उसके बाद इसको बीबी गुलाब कौर भी कहते हैं क्योंकि इसका संबंध एक सिख परिवार से था। और इसका एक मकसद ये भी होता था, एक तो ये मकसद की स्वाधीनता आंदोलन में महिलाओं की भागीदारी, इसको जितना भी ज़्यादा तीखा रूप दिया जा सके देने के लिए तत्पर रहती थी। और इसके लिए ये ये, ये प्रयास भी रहता था कि महिलाओं में जागृति नहीं है क्योंकि शिक्षा उनको दी नहीं गई, विशेष रूप से ग्रामीण अंचल में, तो उनको भी जागरूक करती रहती थी कि उनको बताती रहती थी कि गदर आंदोलन ये है, हम किस तरह से गुलाब है, हम जंजीरों में जकड़े हुए हैं, हमारा मुल्क जो है, हमारा देश, और इसकी स्वाधीनता के लिए हम सबको भी बीच में शामिल होना चाहिए। और उसके बाद मित्रों लौटी भी और लाहौर में इसको पकड़ लिया गया। तो लाहौर में जिस जेल में रखा गया वहाँ जो इससे अमानुषिक बर्ताव हुआ उसके भी रोंगटे खड़े कर देने वाला बर्ताव था। उसके बारे में ज़्यादा विवरण आपको मैं दे नहीं पाऊँगा, लेकिन ये ज़रूर है कि ऐसे लोग जिन्होंने इतनी जुझारू तेवरों के साथ पूरी तरह से उपेक्षित परिवारों से संबंध रखते हुए भी मुख्य धारा में आकर आज़ादी की लड़ाई में योगदान दिया, ऐसी शख्सियतों को भूलना नहीं चाहिए। और ये थी बीबी गुलाब कौर की संक्षिप्त सी कहानी। पचास साल की उम्र में इसने आखिरी सांस भी ले ली और वजह यही थी कि जो यातनाएं मिली थी जेल में, उनके कारण इसका शरीर इतना ज़्यादा जवाब दे गया था कि उस शरीर के साथ लंबी यात्रा पर निकलना संभव नहीं था। शुक्रिया।